हेलो एवरीवन, तो फिर कैसे हो सारे स्टूडेंट्स। तो यार जैसा कि HSTES का रजिस्ट्रेशन खत्म होने वाला है, लगभग 20 तारीख तक है, तो आपके दिमाग में है कि HSTES के अंदर टॉप 5 ऐसे कौन से कॉलेजेस हैं जिसमें बहुत ज़्यादा रैंकों पे हमें चीज़ें मिल जाती हैं। यानी कि इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Haryana के 5 ऐसे कॉलेजेस जो HSTES counselling के थ्रू आपको मिलने वाला है। इन कॉलेजेस के यार हम प्लेसमेंट देखेंगे, कैसे क्या प्लेसमेंट जाती है, इन कॉलेज की फीस कितनी है, कॉलेज फीस, हॉस्टल फीस कितनी लग जाएगी, और साथ ही साथ कितनी रैंक तक आपको कॉलेज मिल जाएगा, चाहे आप Haryana के बच्चे हो चाहे अदर स्टेट वाले बच्चे हो, और सारी कैटेगरी वाले, ठीक है ना, ये नहीं कि बस जनरल है, वो सारी कैटेगरी वाइज सब कुछ दिखाने वाला हूं। तो इतनी डिटेल्ड वीडियो आपको नहीं मिलेगी इन 5 कॉलेजेस के बारे में, तो वो सारा कुछ डिस्कस करने वाले। तो आप किस चीज़ का इंतजार है वीडियो पर, बस ये ध्यान से रखो कि चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि अब राउंड 2 बस स्टार्ट होने वाला है, सारी चीजें आपको पता चलती रहेंगी, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो। अब ज्यादा बात नहीं करते हैं, तो फिर चलो यार, सबसे पहला कॉलेज हमारा आ जाता है YMCA Faridabad, ठीक है।
चलो भाई।
इस कॉलेज का कैंपस देख सकते हो कि कितना शानदार रहने वाला है। फरीदाबाद के अंदर ये कॉलेज है, स्टैब्लिश हुआ था 1969 में, तो इसे भी काफ़ी ज़्यादा साल हो गए, यानी कि पुराना कॉलेज है और पुराने होने से बहुत बढ़िया फायदा मिलता है, क्योंकि वहाँ के जो सीनियर्स है जिस कंपनीज में आपको फ़ायदा पहुँचा सकते हैं, आपकी प्लेसमेंट में हेल्प कर सकते हैं, ठीक है। इसकी फीस जो है आपकी सालाना 1.2 लाख के लगभग, यानी कि 1,20,000 के लगभग लगभग अप्रॉक्सीमेटली आपके जाने वाले हैं। हॉस्टल फीस की बात करें तो लगभग 32,000 के लगभग पर ईयर का आपका हॉस्टल फीस जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे भी आपको सोचो 4-5 लाख रुपए में आप आराम से BTech करके ले चले जाओगे। और ये तो टॉप का कॉलेज है, तो इसकी यार देख सकते हो एवरेज प्लेसमेंट में अच्छा मिलता है, 6.5-7 LPA का आराम से आपको एवरेज प्लेसमेंट देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। अब इसके कट ऑफ पे चलते हैं, जो इसका बिल्कुल लास्ट राउंड का कट ऑफ है। तो पहले सिविल इंजीनियरिंग का ऑल इंडिया, जो बाहर वाले बच्चे उनके तो कोई भी कोटा का फायदा नहीं मिलता, उसमें लगभग आपको यहाँ पे सिविल इंजीनियरिंग 1,18,000 रैंक तक मिल जाएगी। होम स्टेट वाले बच्चों को लगभग 1,12,000 तक, और ओबीसी होम स्टेट वालों को 1,55,000, एससी वालों को लगभग 2,92,000। तो यहाँ तक समझ आ गया सिविल। अब कंप्यूटर साइंस वाले अगर ब्रांच हम देखें, कंप्यूटर इंजीनियरिंग जो है ऑल इंडिया वाले बच्चों को लगभग 34-35,000 तक, होम स्टेट वाले बच्चों को लगभग 30,000 तक, होम स्टेट वाले को 50,000 तक हमारा ओबीसी में, एससी में लगभग 1,11,000 तक, ठीक है। इसके बाद जाकर क्या आ जाता है BTech कंप्यूटर इंजीनियरिंग जो हिंदी मीडियम वाली है, ऑल इंडिया को लगभग 86,000, होम स्टेट वालों को 1,18,000 तक, ओबीसी वाले बच्चों को 1,65,000, एससी वाले बच्चों को 3,39,000। कंप्यूटर इंजीनियरिंग जो कि स्पेशलाइजेशन है डेटा साइंस के साथ, ऑल इंडिया वाले बच्चों को 41-42,000, होम स्टेट वाले बच्चों को 34-35,000। तो देखो कुछ चीज़ में होम स्टेट वालों को फायदा मिल रहा है, कुछ चीज़ में बाहर वालों को। ओबीसी होम स्टेट वालों को लगभग 54-55,000, एससी होम स्टेट वालों को लगभग 1,32,000। अब इलेक्ट्रिकल ब्रांच पे आ जाते हैं तो ऑल इंडिया वाले बच्चों को 85,000 तक, जनरल होम स्टेट वाले बच्चों को 64-65,000 तक ही मिल पाएगा, ओबीसी होम स्टेट वालों को 94,000, एससी होम स्टेट वालों को 2,71,000।
थाउज़ेंड। अब हमारा ब्रांच जो है इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग, जो कि स्पेशलाइजेशन होगा आईओटी के साथ, ऑल इंडिया वाले बच्चों को 74, होम स्टेट वाले बच्चों को 57, 58,000 तक, ओबीसी वाले बच्चों को 87, 88,000 तक, एससी वाले बच्चों को 2,43,000 तक, ठीक है। अब इलेक्ट्रॉनिक्स ईसी वाली जो ब्रांच है ऑल इंडिया 59,000, होम स्टेट वाले बच्चों को लगभग 45,000 तक, ठीक है। इसके बाद जाकर के ओबीसी वाले बच्चों को 72, एससी वाले बच्चों को 1,87,000 तक। अब जो हमारी ब्रांच है इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कंप्यूटर इंजीनियरिंग, वो हमारी ऑल इंडिया वाले बच्चों में 50,000 तक, होम स्टेट वाले बच्चों को 42, ओबीसी 66 और एससी हमारा 1,58,000। इसके बाद आ जाता है इन्वायरमेंटल, ऑल इंडिया वाले बच्चों को 1,77,000 तक, होम स्टेट वालों को 1,54,000 तक, OBC 2,79,000, SC 3,82,000। IT branch की बात करें तो यह 44,000 तक ऑल इंडिया वाले बच्चों को, होम स्टेट वालों को 34,000, OBC home state 57, 58,000, SC लगभग 1,36,000। मैकेनिकल ब्रांच बता देता हूँ, हमें ऑल इंडिया का बता देता हूँ 1,04,000 तक और होम स्टेट 80,000। तो देख रहे हो ये सारा आप लोग चेकआउट कर सकते हो। फिर से मैकेनिकल का बता देता हूँ ऑल इंडिया 2,12,000 तक, यानी कि बाहर वाले बच्चों भी हो तब भी 2,12,000 तक हिंदी मीडियम वाली मिल जाएगी। रोबोटिक्स वाला जो ब्रांच है एंड आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वो 52,000 तक, 44,000 होम स्टेट, ठीक है। तो देखो यहाँ तक मैंने आपको सारा बता दिया। ये जो भी पीडीएफ जो पूरा मैं डेटा सबको समझाने वाला हूँ वीडियो में वो TELEGRAM GROUP पे मिल जाएगा। बट देखो बहुत इंपॉर्टेंट बात क्या है, अभी आपका 20 तक रजिस्ट्रेशन है, इसके बाद चॉइस फिलिंग है 21 से शुरू। तो देखो ये चॉइस फिलिंग सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर ये चॉइस फिलिंग अच्छी हुई तो देखो यहाँ पे जो टॉप हमारे कॉलेजेस हैं ना उसमें आपको आसानी से एडमिशन्स मिल सकते हैं, क्योंकि देखो थोड़ी ज़्यादा रैंकों पे Haryana में कॉलेजेस मिल जाते हैं, ठीक है। तो लेकिन वही है कि अगर आपने सही से अपना जो है चयन नहीं किया, आपने सही से जो चॉइस फिलिंग अच्छे से नहीं करा, हो सकता है आपने किसी की ब्रांच को ऊपर भर दिया जिसको नहीं भरना चाहिए था, किसी दूसरी ब्रांच को ऊपर भरना था, क्योंकि आपका क्या है कि आपको नहीं पता है, नॉलेज नहीं है कि कौन सा कॉलेज की कौन सी ब्रांच अच्छी है और कौन से कॉलेज की कौन सी ब्रांच बेकार है, किसको नीचे रखना है किसको ऊपर रखना है, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट। अगर ये गेम सही से नहीं पता होगा आप दिक्कत में आ जाओगे, फिर खुद से फिल करोगे दिक्कत होगी, फिर लास्ट ही राउंड है, फिर कुछ कर भी नहीं पाओगे। अगर आप चाहते हो कि आपकी रैंक पे बेस्ट से बेस्ट कॉलेज मिल जाए, बेस्ट से बेस्ट ब्रांच मिल जाए, तो you can join our counselling support, ठीक है। हमारा Counselling Support ज्वाइन कर सकते हो, जिसका लिंक यार इस पीडीएफ में भी मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में भी है। इसमें क्या फैसिलिटीज देते हैं वो पहले बता देते हैं। पहली फैसिलिटी होती है एक पर्सनल मेंटर होता है, जिस पर्सनल मेंटर से आपके जो भी डाउट्स है सब कुछ क्लियर कर सकते हो, और साथ ही साथ आप कॉल भी कर सकते हो जितनी बार आपका हो मन, ठीक है, उतनी बार आप कॉल करके सारे डाउट्स क्लियर कर सकते हो। साथ ही साथ एक व्हाट्सएप ग्रुप होगा, जिस व्हाट्सएप ग्रुप पे हर एक स्टेप का सबको समझाया जाता है, क्योंकि बच्चे अगर आपने एक भी स्टेप मिस किया ना, एडमिशन कैंसिल हो जाता है, झटके में पता भी नहीं चलता है। इसके बाद जाकर के पर्सनलाइज चॉइस फिलिंग होती है जो कि मेंटर खुद से करेंगे, यानी कि जिस दिन आपकी चॉइस फिलिंग स्टार्ट होने वाली होगी टर्न बाय टर्न सबको कॉल आएगा और सबकी चॉइस फिलिंग कर दी जाएगी, जो कि आपकी रैंक पे बेस्ट से बेस्ट चीज वहां पे आपको मिल जाए। इस तरीके से पूरी चॉइस फिलिंग करी जाएगी, ठीक है। और ऑलरेडी राउंड वन में जो हमारे साथ थे उनको सबको अलॉटमेंट आ चुकी है राउंड वन के अंदर ही।
ठीक है, इसके बाद जाके बात करें हम लोग बहुत इंपॉर्टेंट चीज, जो भी आपके डाउट्स है, स्कॉलरशिप, डॉक्यूमेंट, जो भी चीज़ें हैं वो सारा भी क्लियर करेंगे। तो इतनी सारी चीज़ दे रहे हैं तो आप सोचो कि इसका प्राइस कितना है, बहुत अफोर्डेबल है, that is only triple nine rupees. But जाकर के वो आपका कल रात बारह बजे तक ही है, इसके बाद इसका प्राइस इंक्रीज हो जाएगा। तो जितने भी स्टूडेंट है ध्यान से जाकर के ज्वाइन कर लो, because that is very important. ठीक है, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट कॉलेज आ जाता है हमारा डी क्रस्ट मुरथल। ठीक है, डी क्रस्ट मुरथल की बात करें तो स्टैब्लिश हुआ था ये भी 1987 में। ठीक है, इसकी फीस भी लगभग पचपन हज़ार लगभग आपका साल का लगेगा। ठीक है, कैंपस काफ़ी शानदार रहने वाला है, हॉस्टल फीस लगभग थर्टी थाउजेंड के अप्रॉक्सीमेटली लग जाएगी, दो चार हज़ार पाँच हज़ार ऊपर नीचे हो सकता है क्योंकि मेस की फी रहती है इसमें। एवरेज प्लेसमेंट थोड़ा उसके कंपेरेटिवली उतना अच्छा नहीं है, चार से पाँच लाख का लगभग आपको एवरेज प्लेसमेंट यहाँ मिल जाएगा। कट ऑफ की बात करें राउंड टू में तो देखो मैं कुछ ब्रांचेस का आपको दिखा देता हूँ। जैसे बायोमेडिकल का हम लोग देखें तो लगभग छः लाख छत्तीस हज़ार बाहर वाले बच्चे भी हैं उनको मिल जाएगा। अगर हम लोग बायोटेक्नोलॉजी देखें बाहर वालों का two lakh sixty six thousand, ठीक है। और आप लोग को डिटेल देखना हो तो यार देख लेना TELEGRAM GROUP पे पीडीएफ। केमिकल two lakh seventy three thousand तक, ठीक है। ऐसे ही सिविल ब्रांच एक लाख एटी थ्री थाउजेंड तक, ठीक है। कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग लगभग seventy one seventy two thousand तक मिल जाएगा। ओके, इसके बाद जाकर के हमारा इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग लगभग तीन लाख उन्नीस हज़ार तक मिल जाता है। ईसी ब्रांच लगभग ninety seven ninety eight thousand तक मिल जाता है, ठीक है। मैकेनिकल लगभग एक लाख चालीस हज़ार तक, और मैकेनिकल हिंदी मीडियम तो भैया चार लाख छियासी। तो हिंदी मीडियम मैं तो सजेस्ट नहीं करूँगा, ठीक है ना, ये मेरे सजेशन में नहीं रहेगा। नॉर्मल मैकेनिकल मिले तो ज़्यादा सही रहेगा। नेक्स्ट कॉलेज पे चलते हैं तो नेक्स्ट कॉलेज हमारा आ जाता है यूआईटी कुरुक्षेत्र, ठीक है। ये कुरुक्षेत्र के अंदर आपका कॉलेज रहने वाला है। कैंपस देख सकते हो, थोड़ा सा पुराना आपको लग सकता है देखने में। स्टैब्लिश हुआ था 2004 में, इसकी फीस भी लगभग 82,000 के लगभग पर ईयर जाएगी। हॉस्टल फीस भी तीस बत्तीस हज़ार के लगभग आपकी हॉस्टल फीस पड़ने वाली है। यहाँ का एवरेज प्लेसमेंट उतना सही नहीं है, उनके कंपेरेटिव थोड़ा सा कम है, चार एल पी ए के लगभग, लेकिन अच्छी ब्रांचेस लोगे तो ज़्यादा सही रहेगा। नीचे की ब्रांचेस वर्थ इट नहीं रहता, उतना कुछ मिलता नहीं है। जैसे बायोटेक्नोलॉजी जैसे ब्रांचेस लोगे तो उनमें उतनी प्लेसमेंट नहीं है। ऑल इंडिया वाले बच्चों को लगभग ढाई लाख रैंक तक। सी एस सी ब्रांच लगभग seventy eight seventy nine thousand तक मिल जाता है, ठीक है। ई सी ब्रांच लगभग one lakh forty one thousand तक, मैकेनिकल two lakh forty six thousand तक, ठीक है। देख रहे हो तो आप ये सब जो हैं यहाँ पे कॉलेजेस में जैसे ई सी तक मिले तो भी ठीक है, लेकिन ये थोड़ा मैकेनिकल वही बच्चे लें जिनको है कि हाँ मेरे को जाना है, मेरे को इस फील्ड में कुछ करना है, तभी लें, वरना कोई उतना मायने नहीं रखता है कि आप उसको मैकेनिकल बस ले रहे हो इसीलिए कि प्लेसमेंट, तब मत लेना इसमें। नेक्स्ट कॉलेज हमारा आ जाता है जी जे यू एस टी हिसार, ठीक है। हिसार के अंदर कॉलेज रहेगा। कैंपस काफ़ी शानदार है, स्टैब्लिश होता है 1995 में, फीस भी कम है और सारे Government Colleges है तो फीस तो ऑब्वियसली कम होगी। 68,000 साल का आपका जाने वाला है। हॉस्टल फी लगभग बीस तीस हज़ार के लगभग आपकी जाएगी, मेस का इंक्लूड करोगे तो। एवरेज प्लेसमेंट की बात करें तो साढ़े तीन से चार एल पी ए रहता है, ठीक है। इन सब के प्लेसमेंट को उतनी शानदार नहीं जाती है, ठीक है, बट कॉलेज अच्छे हैं, ये सारे टॉप नंबर के यही कॉलेजेस हैं, ठीक है। कट ऑफ की बात करें तो देखो ए I and M L वाली जो ब्रांच है artificial intelligence and machine learning, ऑल इंडिया वाले बच्चों को वन लाख सिक्सटीन थाउजेंड तक मिल जाता है, ठीक है। और सारी ब्रांचेस देख लो। सिविल इंजीनियरिंग ब्रांच लगभग आपको चार लाख रैंक मान लो, थ्री लाख सेवेंटी नाइन तक जा रखा है, चार तक मिल जाएगा। सी एस सी ब्रांच एक लाख तेरह हज़ार तक आराम से मिल जाएगा। सी एस सी हिंदी मीडियम तो भैया तीन लाख रैंक तक, इलेक्ट्रिकल दो लाख रैंक तक आराम से मिल जाएगा। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड बायोमेडिकल इंजीनियरिंग लगभग two lakh sixty four thousand तक। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन की ई सी ब्रांच जो कि अच्छी ब्रांच होती है one lakh fifty three thousand तक, ठीक है। Electronics and communication engineering Hindi medium वाली four lakh fifty seven thousand तक। Food technology six lakh thirty five thousand तक। आईटी ब्रांच एक लाख सत्ताईस हज़ार तक देखने को मिल जाएगी आपको। आईटी हिंदी मीडियम वाली लगभग दो लाख तिरपन हज़ार तक। मैकेनिकल दो लाख तिहत्तर हज़ार तक, मैकेनिकल हिंदी मीडियम, यानी कि अगर आपने ट्वेल्थ तक हिंदी में करी है ना तब ये ब्रांच लेना। देखो हिंदी मीडियम ऑल इंडिया सात लाख तीस हज़ार तक मिल जा रहा है, ठीक है। पैकेजिंग टेक्नोलॉजी पाँच लाख पैंतालीस हज़ार तक, ठीक है। प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी सात लाख रैंक तक, यानी कि इस कॉलेज में एडमिशन तो सात आठ लाख रैंक तक भी हो जाता है, बट वही है कि उतना अच्छा प्लेसमेंट नहीं निकल के आएगा, ठीक है ना। तो अगर आपके घर के पास है ये सब कॉलेजेस फिर तो मैं बोलूँगा कि ले लो, बट वही है कि आपको अच्छी ब्रांच मिलेगी तभी लेना, वरना नीचे की ब्रांच सही नहीं रहेगा। घर के पास है तब तो फीस कम लगेगी और आपके पास कोई ज़्यादा ऑप्शन नहीं है, फिर ये सब आपके लिए सही रहने वाले हैं। और हरियाणा के बच्चे हो तब तो फिर ज़्यादा ऑप्शन है भी नहीं। नेक्स्ट कॉलेज हमारा जाता है that is the last college U I E T M D U Rohtak, जो कि स्टैब्लिश हमारा हुआ था 1975। ये भी काफ़ी पुराना कॉलेज रहने वाला है। इसकी फीस भी कोई ज़्यादा नहीं है, सेवेंटी फोर थाउजेंड लगभग साल का जाएगा। हॉस्टल फीस भी वही पच्चीस तीस हज़ार में, तो सबकी हॉस्टल फीस ना लगभग बराबर ही है। यहाँ के एवरेज प्लेसमेंट भी यार साढ़े तीन से साढ़े चार एल पी ए के लगभग ही है, कोई उतना अच्छा एवरेज प्लेसमेंट नहीं मिलेगा इन सब कॉलेजेस में, ठीक है ना। कट ऑफ की बात कर ले तो A and M L branch जो है one lakh thirty two thousand तक, बायोटेक्नोलॉजी five lakh forty five thousand तक, सिविल लगभग three lakh ninety two thousand तक, सी एस सी ब्रांच लगभग एक लाख सत्रह हज़ार तक, electrical branch two lakh forty two thousand तक, ई सी ब्रांच लगभग one lakh fifty six thousand तक, मैकेनिकल ब्रांच three lakh seventeen thousand तक, ठीक है ना। तो बहुत ज़्यादा रैंकों पे कॉलेजेस मिलते हैं, बट वही अगर आपको चाहिए तो हमारा Counselling Support ज्वाइन कर लेना। हमने सारे कॉलेजेस का आपको सब कुछ कट ऑफ, प्लेसमेंट, फी सब कुछ समझा दिया है। अगर ये वीडियो सही लगे तो लाइक करना, और हाँ ध्यान से चैनल को सब्सक्राइब तो करना ही, और हाँ Counselling Support जाके ध्यान से ज्वाइन कर लो, क्योंकि आपके पास अब टाइम नहीं रहा है। ध्यान से ज्वाइन कर लेना, प्राइस भी इंक्रीज हो जाएगा, तो ज्वाइन कर लो। I hope so कि आपको सब कुछ समझ आ गया होगा। फिर भी कुछ डाउट्स बचते हैं तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, और हाँ ध्यान से जाकर Counselling Support ज्वाइन कर लो, बिकॉज आपके पास अब टाइम नहीं बचा है, ठीक है। ध्यान से ज्वाइन कर लो जिससे बेस्ट से बेस्ट चॉइस फिलिंग हो जाए। सो बस यार, thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत।